आजमगढ़ का नाम बदल रहा है तो मैंने इसके ऊपर एक टिप्पणी किया कि सरकार को पहले विकास का काम करना चाहिए। आजमगढ़ के लाखों लोग अपने बाल बच्चों को छोड़कर, अपना गांव छोड़कर, अपना खेत खलिहान छोड़कर मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता की सड़कों पर फुटपाथ पर जिंदगी गुजार कर रुपए कमाकर अपने बाल बच्चों के पालन पोषण के लिए काम करते हैं, जो जिंदगी में सिर्फ 2 साल 3 साल में 1-2 महीना घर रहते हैं। सरकारी नौकरियां नहीं मिलती लोगों को, तो लोग दुबई, सऊदी अरब जाकर नौकरी करते हैं और अपने बाल बच्चों को पालते हैं। अगर नाम बदलने से विकास हो जाए तो मुझे कोई एतराज नहीं, लेकिन शहरों का नाम बदल रहे हैं रोजाना, तो ये मेरा अधिकार है बोलने का। मुझे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब के संविधान ने ये पावर दिया कि आसमान की ऊंचाई पर कोई बैठा हुआ इंसान हो, मैं उसके खिलाफ पूरी ताकत से बोल सकता हूं। मैं समझता हूं मेरे प्रधानमंत्री जी और योगी जी तो बहुत छोटे आदमी हैं। मैं ट्रंप के खिलाफ दुनिया में जो सबसे ज्यादा ताकतवर बनता है उसके खिलाफ भी पूरी ताकत से अमेरिका में जाकर बोल सकता हूं। इस चक्कर में मत रहिए आप कि मेरी जबान को कोई माई का लाल रोक सकता है। वहां के इंस्पेक्टर साहब ने बदतमीजी से मुझसे बात किया। कहते हैं सरायमीर के इंस्पेक्टर मनोज सिंह शायद नाम उनका है, बहुत घटिया किस्म की बात किया उन्होंने मुझे कि ये सरकार समाजवादी की नहीं है, बीजेपी की सरकार है, आप इस चक्कर में मत रहिए कि मैं आपको रोक सकता हूं। मैंने कहा रोक लीजिए। मैं 1 घंटे तक रुका रहा, पुलिस स्टेशन के सामने से गुजरा हूं मैं, मुझे कुछ नहीं किया इन्होंने। और मैं आने के बाद कहते हैं भाग गए ये। वो मेरा गांव है, मेरा घर है, वहीं पैदा हूं, वहीं पढ़ा लिखा हूं, मैं जब चाहूंगा आऊंगा जाऊंगा। सरकार की कानून के मुताबिक आपको जो कार्रवाई करना हो कीजिए, लेकिन बदतमीजी से मुझसे बात नहीं कर सकते। अगर आप इस तरह की बात करेंगे तो मैं आपके खिलाफ भी कार्रवाई करने का अधिकार रखता हूं, जरूर रखूंगा। आपको उस वक्त नहीं ये लगा कि जब वीके सिंह जो बीजेपी के मंत्री हैं उन्होंने मीडिया के लोगों को प्रोस्टिट्यूट बोला था, ये अच्छी बात है क्या? हमारे लोगों ने ही हथौड़ी से मस्जिद को तोड़ा, अब हम इसको बनाएंगे भी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हो रही इसके ऊपर। विनय कटियार कहते हैं ताजमहल को गिरा दिया जाए, वो मंदिर था फिर से उसको मंदिर बना दी जाए, कोई कार्रवाई इस पर नहीं होगी। राहुल गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू जी, इंदिरा गांधी जी, सोनिया जी, ये डाकू और डकैत हैं बीजेपी के लोग, टेलीविजन पर खुलेआम बोलते हैं, कोई कार्रवाई नहीं उनके खिलाफ। कहते हैं कि सोनिया जी जर्सी गाय हैं और राहुल गांधी हाइब्रिड बछड़ा है, यह अपमानित शब्द नहीं है क्या? इस तरह के अपमानित शब्द बोलने वाले लोगों को कोई अधिकार नहीं होता है मेरे खिलाफ कोई कार्रवाई करने का। मैं वहां के एसपी साहब भी बड़े जोर में थे। अरे आप देखिए ना, क्या 153A, 153A का मतलब होता है कि दो समुदाय के बीच में, हिंदू और मुसलमान या कोई दो रिलीजन के बीच में कोई झगड़ा लाना या आपस ऐसी कोई गलत बात करना।